तो आज मैं रिव्यू करने वालो एक महंगे माइक को और एक सस्ते बिगिनर माइक को ये जो माइक मैं अपनी सारी वीडियो में यूज़ करता हूँ ये है MXL Tempo और इसकी कॉस्ट है लगबग 10,000 रुपे और ये छोटा सा Boya M1 माइक है 800 रुपेगा अब बात कर लेते हैं इन दोनों के differences की इस माइक को यूज़ करने के लिए मुझे setup चाहिए और computer तो हमेशा मेरे साथ होना चाहिए और वहीं इस माइक को मैं easily कहीं भी carry कर सकता हूँ और अपने mobile में, laptop में, computer में और camera's में कहीं भी use कर सकता हूँ इस माइक की एक और खासियत है, इसमें आती है 6 foot लंबी wire जिसे आप दूर तक use कर सकते हो तो ये तो थे basic differences, तो चलो अब बात करते हैं sound test की अभी तक जो आप मेरी अवाज सुन रहे थे वो थी इस माइक की तो इस माइक को करता हूँ मैं side अब जो आप मेरी अवाज सुन रहे है वो है डिरेक्ली बोया के M1 माइक से और ये एक edited voice sample है अब अगर तुम्हें बिना edit के सुनना है तो वो है कुछ ऐसा अभी जो आप मेरी अवाज सुन रहे है वो बिल्कुल भी edited नहीं है और डिरेक्ली बोया M1 माइक से आ रही है तो यार कैसा रहेगा अगर comment section में आप लोग बताओ कि beginner के लिए कौन सी माइक choice सबसे best रहेगी